Katori chaat बनाने के लिए कटोरी बनाना बहुत ज़रूरी होता है। अगर मैं आपको कहूँ कि कटोरी बनाने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, फिर भी आप katori chaat आराम से बना सकते हो। वो कैसे, आपको यकीन ही नहीं आएगा। तो चलिए देर किस बात की, बिना कटोरी बनाए हम katori chaat बनाएंगे और वो भी बहुत आसान तरीके से और चटपटी। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आलू और चने का मसाला बना लिया है। ये मसाला कैसे बनता है मेरे चैनल के ऊपर कल अपलोड हो चुका है, तो आप वहाँ जाके देख सकते हो। चाहे तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पे ये चना मसाला हमारा एकदम रेडी है। अब चलते हैं दही बनाने की प्रोसेस में। तो दही चाट हम बनाएंगे। तो दही के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी दही ली है। इस दही को हमें फेंट लेना है, यानी कि विस्कर की मदद से विस्क करना है ताकि ये बहुत ही अच्छे से स्मूथ बन जाए। चाहे तो आप इसे छान कर भी ले सकते हो। अब ये दही एकदम रेडी है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। तो सबसे पहले इसमें जाएगी चीनी। तो दो चम्मच चीनी मैंने डाल दी है। थोड़ा सा काला नमक जाएगा और थोड़ा सा सादा नमक। तो आप अपने हिसाब से दोनों नमक टेस्ट के अनुसार डाल दें और चीनी डाल दें। बस इतनी ही चीज़ें हमें डालनी है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये दही हमारा मीठा दही एकदम रेडी है। दही के लिए हमेशा फ्रेश दही का ही यूज़ करें, इतना ही ध्यान रखें। अब हम बनाते हैं कटोरी। तो कटोरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पानी पूरी का यूज़ किया है। जी हाँ, ये पूरी जो मिलती है इंस्टेंट वाली, ये हमें सिर्फ फ्राई करना है और कटोरी अपने आप बन जाएगी। बहुत आसान तरीका है। तो ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें डाल देते हैं पूरी और इसे फ्राई कर लेते हैं। एकदम फुली फुली पूरी बनके रेडी हो जाती है। और इससे ही मुझे ये आइडिया I कि आज हम बिना कटोरी के katori chaat बनाने का। तो है ना एकदम आसान तरीका, बिल्कुल भी हमें ना ही आटा गूंदने की ज़रूरत है और ना ही बैटर बनाने की। तो यहाँ पे ये पूरियाँ मैंने सारी फ्राई कर ली है। अब हमें बनाने हैं कटोरी। तो कटोरी बनाने के लिए एक नाइफ़ की मदद से हम कटोरी बनाएंगे। तो ये जो मार्केट वाली पूरी होती है ना, ये दो दो हिस्सों में बटी हुई रहती है। इसके बीच में से एक लाइन होती है और इस लाइन से हमें सिर्फ कट करना है एक नाइफ़ की मदद से। बहुत आसान तरीके से ये अलग हो जाते हैं दो पार्ट।
इसके बीच में लाइन होती है, ध्यान रखें। तो इसे ही हमें हल्के हाथों से कट कर लेना है। तो दो पार्ट अपने आप अलग निकल आते हैं। तो एकदम इजी कटोरी रेसिपी ये मैंने आपको दिखाई है। अचानक से कोई आया ना तो ये रेसिपी बहुत आसान तरीके से आप बना सकते हो। katori chaat चाट जब भी हम बनाते हैं तो कटोरी का ही ज़्यादा टेंशन होता है, लेकिन अगर इस तरह से कटोरी हमारे पास इंस्टेंट वाली हो तो क्या बात है, आराम से कभी भी हम ये रेसिपी बना के रेडी कर सकते हैं। तो अब चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। तो सर्व करने के लिए यहाँ पे मैंने एक प्लेट ली है, इसमें रख दिया है कटोरी। अब हम इसमें सारी चीज़ें डालते जाएंगे। सारी चीज़ें मेरी रेडी है और ये सारी चीज़ें मैंने कैसे बनाई हैं कल मेरे चैनल के ऊपर मैंने अपलोड की है पानी पूरी की रेसिपी। आम की पानी पूरी कैसे बनाई जाती है वही रेसिपी कल मेरे चैनल के ऊपर अपलोड की है, वहाँ जाके आप देख सकते हो। और उसी रेसिपी से मैंने, मुझे ये आइडिया आया और मैंने ये रेसिपी भी बनाई। तो आप देख सकते हो, है ना, एकदम मस्त और बहुत ही बेहतरीन आइडिया। तो यहाँ पे इस कटोरी में मैंने डाल दिया है मसाला, सबसे पहले आलू मसाला, इसके बाद में थोड़ा सा प्याज डाल दिया है, थोड़ा सा डाल देते हैं बूंदी, इसके बाद में इसमें डाल देते हैं हरी चटनी, थोड़ी सी मीठी चटनी डाल देते हैं। ये katori chaat आप अपने हिसाब से सजा सकते हो, इसमें खीरा भी यूज़ कर सकते हो, टमाटर यूज़ कर सकते हो, ये अपने पसंद से आप कोई भी चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हो। अनार के दाने भी डाल सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। लेकिन मैंने बहुत सिंपल तरीके से बनाया है क्योंकि आपको दिखाना था कि ये katori chaat कि बिना कटोरी के हम कैसे बना सकते हैं। तो अब मीठी चटनी, हरी चटनी डालने के बाद मैंने डाल दिया है मीठा दही और इसके बाद में अब सेव डाल देते हैं और इसके ऊपर कुछ मसाले डाल देते हैं, जैसे कि काला नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर, ये सारी चीज़ों से इसके ऊपर आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल दें। ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगती है ये चाट, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है, ये मेरी गारंटी है। ये नए तरीके की रेसिपी कल मुझे आइडिया आ गया, इसलिए मैंने सोचा कि चलो आप लोगों के साथ में इसे शेयर किया जाए। तो कैसी लगी ये रेसिपी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ऊपर से थोड़ा सा दही और मैंने हरे धनिया से इसे सजा लिया है। आप देख सकते हो ये दिखने में भी बहुत अच्छा लगने लगा है, खाने में तो ये टेस्टी है ही। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार और नई नई रेसिपीज़ के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।